देखो बंधू, क्रिकेट खेलना अपने आप में कला है और तेज गेनबाजी बाहुबल एवं बुद्धी के प्रचुर प्रयोग की सबसे महत्वपून परिक्षाओं में से एक मानी जाती है नमस्कार, स्वागत है आपका TFI पर और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊंगा एक ऐसी बिरादरी से जो किसी समय विश्व में अपनी कला के लिए विश्व प्रसिद्ध थे परन्तु अब हासे का प्रतीक बन चुके हैं जी हां हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी पेज गेंबाजों की जिने तेज गेंबाज समझने की भूल से भी भूल ना करें तो अविलंब आरंब करते हैं अब कोशल और शडेंत्र में उतना ही अंतर होता है जितना गेंबाजी और चकिंग में होता है क्रिकिट की बात करें, तो पाकिस्तान का record विशेश कर गेनबाजी के दिनों में हाली में बहुत आपत्ती जनक रहा है। प्रकार के बेइमानी से परिपूर्ण हो तो अब तो ऐसे में पाकिस्तानी खिलाडियों की एक लंबी सूची है जिसमें हर बार चकिंग का नाम दोराया जाता है। इसे टेस्ट लाहॉर में ICC के मानेता प्राप परिक्षन के इंदर में आयोजित किया गया था और रिपोर्ट में मुहम्मद हसनेन की गेनबाजी एक्षन को अवैध पाया गया था। फुड लेंथ डिलिवरी, स्लो बाउंसर और बाउंसर के लिए उसकी गोहुनी और विस्तार की 15 डिगरी की सीमा से अधिक थी। PCB ने इस पर चर्चा की है और गेनबाजी विशेशग्यों के साथ रिपोर्ट इस बात पर आश्वस्त है कि समस्या का समाधान किया जा सकता है। PCB अब एक गेनबाजी सलाकार नियुक्त करेगा जो मुहमद हसनैन के साथ काम करेगा ताकि वह अपनी गेनबाजी एक्शन में सुधार कर सके और पुनर्द मूल्यांकन के लिए तयार हो सके। अब यहां ध्यान देने योगित बात तो यह है कि सिडिनी सिकसर्स के कप्तान मोजेस हेंरीक्स ने पिछले महीने एक बिग बैश मैच के दौरान हसनैन पर चकिंग का आरोप लगाया जिसके पच्चात उसे गेनबाजी करने से रोक दिया गया। इसके पच्चात उसे पाकिस्तानी सूपर लीग में शामिल होने की अनुमती भी नहीं दी गई। रख सकते हैं। हसनैन को अभी बोर्ड की ओर से अपने खेलने की शैली में सुधार और संशोधन करने के लिए समय दिया गया है। पर जब इतिहास ही चकिंग और भरष्टाचार के छीटों से भरा हुआ है तो प्राकिस्तानी खिलाडी आज नहीं तो कल फिर से इसे दोहरा सकते हैं। आज हसनैन है कल कोई और खिलाडी होगा। गौर तलब है कि पाकिस्तान के क्रिकेट इतिहास में चकिंग सबसे बड़ा किरदार निभाता आया है। पाकिस्तानी गेनबाजों की बात करे तो शोय बक्तर से लेकर सईयद अजमल मुहमद हफीज इत्यादी उन खिलाडियों में से है जिनके खेल इतिहास में चकिंग एक एहम भूमी का अदा करता आया है। यही नहीं चकिंग के आदी हो चुके कई पाकिस्तानी गेनबाज उसे कई बार वैद करने के लिए अपनी आवाज उठाते आये हैं। शोय मलिक और शोय बकतर अंतराश्रीय मैचों में संदिक्द गतविदियों के लिए रिपोर्ट किये जा चुके हैं। एक कहावत है कि पूत के पाउं पालने में नजर आ जाते हैं और ये पाकिस्तानी गेनबाजों के लिए बिल्कुल सटीक बहता है। कि जो खिलाडी पूर में अपने साथी खिलाडीयों की भूल से सीख ना लेते हुए एक ही गलती दोहराता रहे वो कभी नहीं सुधर सकता। क्योंकि इसे गलतीत सुधारना नहीं दोहराना आता है। चकिंग को वैद करने की मांग करने वालों को उसको रोकने के लिए कौन ही प्रेरित कर सकता है। जब उनकी नजर में ही वो खेल का भाग है।